हेलो दोस्तो डिजिटल क्लासरूम चिता डास वागता ता एस वीडियो लेसन दे विच अपा गल करांगे PPSC दे प्रिंसिपल हेड मास्टर ते BPO एक्जाम दी के एस एक्जाम दी जो काट आफ आओ किन्नी जा सक दिया ता एस दा जो एक्जाम है कंडिक्ट करवाया गया सक चब्भी मई दो यार उन्ने नू पट्यारा दे विच अते एस एक्जाम दे विच काफी सारे कैंडिडेट्स जो सीगे ओ अपियर होई सीगे ता पूरे सिस्टेमेटिकल टांग देन आड़ अपा समझें दी कुशी करांगे कि एस एक्जाम दी जो काट आफ आओ किन्नी जा सक दिया ता मिजर जो तेने चीज़ा है एस एक्जाम दी काट आफ आफ फाइंड कर लिए अपने लिए जरूरी बन दिया है ता एस एक्जाम दे लिए अपने लिए जो काट आफ नहीं होगी जनने कैंडिडेट्स नो बुलाया जाना है उस बारे काट आफ होगी टा ए जो चीजा तुसी ते आहं दे वीचे रखनी है हुना अप आ गल कर दे है एक्जाम दी काट आफ बारे उस तो पहला आप जान लेने हैं कि एक्जाम दा जो पैटरन सीगा ओ किदना दा सीगा ता एक्जाम दा जो पैटरन सेगा 120 गोशन एक्जाम देविचाए सेगे जीदे विच्छव जो 80 गोशन सेगे और रिजनिंग दे सेगे ते जो 40 गोशन सेगे और जीके दे सेगे तजिवें कि मैं और ऐड़ेडी कपनी वीडियो बनाई सेगे study material दे अर्लेटर जी दे विच मैं दस्या जीका के 80 जो question reasoning दे ओने हैं ओ सिर्फ दे सिर्फ 6 तो लेके 8 topics दे विच ओने हैं जी दे विचो मैं 6 तो लेके 8 topics तो अन्हों दस्या सीगे puzzles दे विच मैं कहिए आर्थमेटिकल reasoning कही सीगी, log कही सीगी, alphabetical arrangement कही सीगी ठीक है ता होर भी काफी सारे topics दस्या सीगी मैं कुल मैं सर्फ 6 तो 8 topics दस्या सीगी ते ओही 6 तो 8 topics सीगी है तो अन्हों exam दे विच विच विखनू मिले सीगे ठीक है ता ता अन्हों ओ जो competition सीगा बहुत ही थोड़ा सीगा तो बिल्कुल उद्दादा ही pattern अपनू विखनू मिले सीगा उद्दादे ही question अपनू उस exam दे विच विखनू मिले सीगे कुछ puzzles सीगे हैं जो की थोड़ी हैं जो आपके साख दें के तो आड़े जो teachers सी उनना दे लिए tough सीगे हैं लेकिन जो students किसे banking exam दी त्यारी करें सीगे जामसलों की already पंच पंच मी ने छेच मी ने तो त्यारी करें सीगे उनना दे लिए ओ जो puzzles सीगे हैं ओ जो questions सीगे reasoning दो बिल्कुल ही असान सीगे उनना दे विच ओ जो students सीगे जो already काफी लंपे समय तो त्यारी करें सीगे ओ 80 दे विच्चों 80-20 score कर सक दे सीगे ठीक है लेकिन प्राबलम है थे ए आई कि होने जेड़े candidates ने एस exam दे लिए apply किता सीगे सारे teachers सीगे जो कि 7-8 सालां तो 7-10 सालां तो किसे ना किसे सिख्याद आ रहे दे विचे पड़ा रहे सीगे ते competition दे जो exam हों दे उनना दे ना बिल्कुल touch दे विचे नहीं सीगे ठीक है ता उनना candidates नो काफी ज़्यादा प्राबलम आई एस paper दे विचे ते एस दी जो reasoning आओ काफी length हो ना नो लगी हो ते उनना दे काफी सारी question जो सीगे और रहे गई हो और भी काफी चीजाँ हों यहाँ उस exam दे विचे अपनो विखनों मिले है जिमें के लोग की मानने के चाल रहे सीगे के एस exam दा जो pattern है ओ मतलब की पंजाबी दे विचे वी होगा जातकी में पहला ही क्या हो यह सीगा के एस exam दा जो pattern हो सिर्फ ते सर्फ English पाश आदे विच आओगा ते उससे तरह जो exam सी हो सर्फ ते सिर्फ आपनों English पाश आदे विचे वेखनों मिले है सीगा ठीक है ता ओ सारे candidates जिनना नो लगदा सीग जिनना नो exam दे विचे जिदो जाके बैठे उनना तो 2-4 question starting वाले solve नहीं होए जिटे के already की सीगे जिनना दे विचे statement दे विचे ही गलती सीगे और question ही गलत सीगे ता उनना दे विचे उलजे गए आते उनना दे paper वी की होगे बिलकुल मतलब की उनना दा exam जो सीगो बिलकु खराब हो गया ठीक है ता काफी सारे हुजे candidates ने जिननने MSC physics, MSC, math, math, math दी ते उनना नो मतलब की same problem विचे नो मिली ते उनना दे वी एनने ज्यादा mark से नहीं आई ता कुल मलाके साइशाले नो फाइदा होया साइशाते math वाले नो लेकिन एनना ज्यादा वी नहीं होया का काफी सारे candidates एक्जाम दे विचे उलजे है reasoning दे विचे जेकर मैं गलक ना जीके दी ता जीके जो सीगी हो काफी ज्यादा easy आई सीगी बहुत ही असान कोशन आई सीगे जीके दे पच्ची कोशन ता सर्फ पिछलियां जो है न दे एक्जाम होई सीगे ओसे दे विचो ही चाक किनल त्यारी किती से होना दे वी तो लेके पच्ची कोशन जो सीगे ओ ठीक होने चाहिए सीगे जेकर मैं गलकर है reasoning दी ता reasoning दे विचो जो तो अडे कोशन ठीक होने चाहिए दे सीगे क्योंकि टीचर्जर्ज ने एपलाई किता सीगे ता 55 तो लेके 60 ताएं जो तो अडे को वो बिल्कुल ठीक होने चाहिए दे सेगी होना पर काट अफ दी गाल करन तो पहला एक अगल कर लिए कि एस एक्जाम दे विच्छे जो मेन एक्जाम सी का उसी का प्रिंसिपल दा एक्सो चरंजा पोस्ट आ जी दे लिए जी दे लिए अठवन जासो चौन्ट कैंडिडेट से कि किता से अपलाई किता सी था एस एक्जाम दी जो कट ओफ है वो सब तो जादा जो जान वाली है प्रिंसिपल एक्जाम दे लिए तो चल्य कितीत नहीं किते help है प्रिंसीपल एक्जाम दी है ये जो जाऊँगि 80 US, 25 प्लस, ठीक है तो 85, प्लस जेकर तुसरी किते ने, कॉ पूरे चांस बन देगा ओघूर कोई है क्योंकि एस एक्जाम देविची जिटा इंटरव्यू होना हो देविच है तेंगुणा इटेट्स नू बलाया जाने ओ मैं जो पूरा notification आओ तो नेक्स्ट स्लाइड दे विच दखाऊंगा ठीक है ता एस एक्जाम दे विच असी तो 85 जेकर तुसे score कि तेने प्लस 85 प्लस 85 प्लस प्लस जेकर तुसे सही कि तेने तो आनो बलाया जा सकते है क्योंगे जेकर मैं तेन देना लोग गुणा करां ता एस बन देने चारसो बाट ता चारसो बाट कैंडिडेट्स उन्हों एस एक्जाम दे इंट्रव्यू दे लिए बलाया जाओगा ठीक है ता 85 प्लस माने के जलो के प्रिंसिपल एक्जाम दी कट आफ जानी है ठीक है ता ओवी मैं त 15 एक्जाम दी कट आफ दे बारे दसन तो पहला ता ओ जो चीज आओ दखोना है मैं तो नो एत्थे जिमें के दे तुसी वेख पा रहे हूं कि एत्थे हैं ना नहीं जो पूरा करिटीरिया हो दे विच दस्या होया है कि एस एक्जाम दे विच जटे कैंडिडेट्स उन्हों पूरे चांस बांदे ने एस एक्जाम दी इंटर्व्यू दे विच बलाए जान दी ठीक है ता तुसी तो नो टेंशन लें दी बिल्कुल जरूरत नी उस तो बाद आप गल कर दे हैं कि एस एक्जाम दे विच नो तेन गुणा कैंडिडेट्स एत्थेना ने ने एक लाइन होर लिखी है कि तेन गुणा तो ज्यादा ओदों बलाया जाओगा जरूरी नहीं है कि तेन गुणा तो ज्यादा नहीं बला साथे तेन गुणा तो ज्यादा ओदों बलाओंगे जेकर की होंदे है जो चारसो बाटवे नमबर ते कैंडिडेट है ओदे मार्क्स आते चारसो प्रेट वाली कैंडिडिरेट ने बलाए जाओगा चार्सुबाट वाटनम्बर आывать उन्वा ले अले है हैキंडिडेड़्ट तै जिन्ने मांक सोन की सेम मांक स काली जेडे बक्तवाकी ये ओ एस एक्जाम नूँ देन ही नहीं आए एक कमरे देविच ये कर आपा गाल करिये ता चार तो पांचे जो सीटां सी यां ओ खाली पर यां सी ये एस एक्जाम दिया उससे तरह हेड़ मास्टर दा जो एक्जाम है ओ देविच भी एद नहीं अपनू वेखन नू मिला चार नूँ एजदा सीगा कि एस एक्जाम जो है ओ पंजबी पाषा देविच हून है ते उनَّधी ऐलेक्शन देविच द्यूटी वगैर वी सीगी ता ओ मतलब कि एस एक्जाम देविच अपीयर ही नहीं अपीयर हो एे लेकिन उन्धी त्यारी बिलकुल भी नहीं सीगी बासोंन या ने अपना रोल नमबर लिखिया दो चार गोड़े मारे ते आफदा मतलब की जो दो पेपर खत्म होया ते चाल दे बनी ठीक है ता काफी सारे कैंड़ी डेट्स है मन के चलो भी 400-500 कैंड़ी डेट्स था हुझे होन गे ही जिनना ने एस एक्जाम दा बिलकुल वित्यान न जाओगा जाद की अपियर होन वाले इस सिर्फ थाइसो न थीसो चैंड़ी डेट्स थी एस एक्जाम दे विचे ते उदे विचे में के मैं ता नो दस केट हैंगे 500-600 कैंड़ी डेट्स था हुझे ही जड़े के पंजाबी मन के चले सिगे के पंजाब बीच एक्जाम होगा जाओं फिर होना थी बिल्कुल ही त्यारी नहीं सिगी ता एस से एक्जाम दे विचे हेड़ मास्टर दे जेकर मैं एक्जाम दी गल करा था एस दी जो कट आफ है बिल्कुल ही डाउन जाओगी मन के चलो भी जेकर तो आड़े 60 तो पैंट राइट राइट आंसर ने साड़ तो पेंट बन दे लिए जर्णल केट नंबरr जैकरró में बन रहे नी जर्णल केट आइंड बन रहे नी जर्णल केट आइप इसको प्रहे चांसल बनामास्टर दे लिए दिला बनाया सओं तो उसी एक्जाम दा इंटर्वी जो है उस दे विच तो पका ही बलाया जाओगा यह चीज गरंटी है उनना दे 50 मार्क से ने 55-60 मार्क से बिलकुल उनना नो बुलाया जाओगा कोई टैंचन ना लिगा ले नी बस तो आड़ा जो एक्जाम है तुसी वधियत रिके ना 60 पैंट एस दे विच की किते होने चाहिए राइट अंसर तो आड़ा होने चाहिए एस एक्जाम दे ले ठीक लेकिन फिर भी एस एक्जाम दिया जिमें कि अपयर जान दे कि पोश्टां काफी ज़ादा काट सी हैं पोश्टां बहुत जादा थोड़ीया सी हैं तो इस एक्जाम दी जो काट ओफ है उस एक्जाम दे विचे 100 बी नियर बाउट केंडिडेट से नो बलाया जाना है ते एस एक्जाम दी जो कट ओफ हा ओ थोड़ी जी हेड़मास्टर दे मकावले जादा जाओगे हेड़ मास्टर दे विचे ता एजदा होया पै के पूरे गैड़िडेट से ही मतलव की इंटर्व्यू देले बलाये जा साके दिया मलकि जिनना ने थोड़ा बहुत चाज़े दे तरीके नाल इस एक्जाम नो एक मिना पहला त्यारी करके दितता है ते इंगलिश दे विच मान करके दसागे तो अलावा जो वर्स है पते टेलीग्राम जो ग्रॉप है उस दा भी लिंक में ता नो एस वीडियो लेसन दे डिस्क्रिप्शन दे विच दे दूँगा ते जो इंपॉर्टेंट नोटी सा जी दे वारे मैं तो नो दसना सीगा ओ वी आपर डिस्क्रिस डाकॉमेंट वेरिवकेशन दे लिए बुलाया जाओगा ते उनना विच उनना नो नोटिस जारी किता जाओगा जिदे विच उनना नो डाकॉमेंट वेरिवकेशन दे लिए किया जाओगा ते सर्फ ते सर्फ कोल ही तिन दिन दिते जानेंगे इससे करके जो तो अड़े ड बांदेने हो सारे तुसी पहला ही त्यार करके रखने हैं क्योंके ना दा कोई पता नहीं के कदों होए तो अनू डाकुमेंट वेरिफिकेशन देली नोटिस जारी कर देन ठीक है ता ओस नोटिस दे विचे दसन गे उनना कैंडिडेट्स वारे भी हो सकता है के नोटिस जारी क होगा फिर बीपी ओ देली बलाया जाओगा ते फिर उस्तवाद हेड मास्टर थी मिस्ट्रस एक्जाम देली जो कैंडिडेट्स से ने अप्लाई किता सी गा उनना नू बलाया जाओगा ते मिल देनेक्स्ट वीडियो लेसन दे विचे थेंक्यू